हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात कर रहे हैं सीरियल कभी कभी इत्तेफाक से के आने वाले एपिसोड के बारे में, क्योंकि आने वाले एपिसोड में सीरियल जो है कैसा बड़ा ट्विस्ट छोड़कर गया है, जिसके बाद सभी लोगों को इंतजार है आने वाले एपिसोड का। और गुनगुन के फैंस सोच रहे हैं कि बस ये आने वाला एपिसोड कभी आना ही नहीं चाहिए, क्योंकि गुनगुन को कुछ होते हुए उसके फैंस बिल्कुल देखना ही नहीं चाहते हैं। लेकिन दोस्तों आने वाले एपिसोड में गुनगुन को ये जो चोट आई है ये उसे बहुत फ़ायदा पहुंचाने वाली है, क्योंकि यहाँ पर आप गुनगुन और अनुभव को एक साथ अगर देखना चाहते हैं तो ये आने वाला एपिसोड आप सभी के लिए टर्निंग पॉइंट साबित होने वाला है। अब ये सब कैसे होने वाला है आने वाले एपिसोड में, इन सभी चीज़ों के बारे में जानने की कोशिश आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहिएगा। अगर आप kabhikabhiittefaqse serial के फैन हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि यहाँ पर मैं आपकी फेवरेट टीवी सीरियल से जुड़ी अपडेट जो है आपको लगातार पहुंचाता रहता हूं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जैसा कि जो गुनगुन है वैसे तो कहती है कि उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता चंट चश्मिश की शादी हो जाए चाहे कुछ भी हो जाए, और यहाँ पर सबसे ज़्यादा ब्रेकडाउन जो महसूस कर रही है वो है फैमिली के कारण, क्योंकि जो फैमिली है अनुभव की वो बहुत ही प्यारी और बहुत ही स्वीट है और उनसे दूर होने का गम जो है गुनगुन बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर पा रही है। और ऐसे में यहाँ पर हम सभी ने देखा कि किस तरीके से सिग्नल तोड़ते हुए वो आगे बढ़ी है और उसका एक्सीडेंट यहाँ पर होने वाला है। अब दोस्तों एक्सीडेंट हो उससे पहले ये खबर जो है पहुंचने वाली है अनुभव के पास भी और अनुभव के घर वालों के पास भी, जहां पर अनुभव के घर के कुछ लोग जो है ये खबर सुनते हैं कि गुनगुन गायब है और मिल नहीं रही है, वो बहुत ही पैनिक करने लग जाएंगे एंड सभी लोगों के दिमाग में जो है कुछ ना कुछ अलग अलग थॉट्स आने लगेंगे। खासकर गोलू चाचा एंड उनकी टीम जो है वो यहाँ पर बहुत ज़्यादा परेशान होने वाले हैं इन सब चीज़ों को लेकर। और घर के बड़े जो हैं यानी कि जो चारुदत्त है, चंद्रगुप्त है, ये सब लोग भी जो है काफ़ी ज़्यादा चिंता में डूब जाएंगे कि आखिरकार गुनगुन कहाँ चले गई है, क्योंकि ऐसे तो उन्होंने रिश्ता गुनगुन से भले ही तोड़ दिया हो, लेकिन वहाँ पर गुनगुन के लिए उनके दिलों में और दिमाग में जो है काफ़ी कुछ प्यार आज भी भरा हुआ है। ऐसे में यहाँ पर अनुभव जो है ऊपर से तो सभी को कहने की कोशिश करेगा कि हमें उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन अंदर ही अंदर वो इतना ज़्यादा परेशान होने वाला है गुनगुन की बातें सुनकर, उसके मिसिंग होने की खबर सुनकर कि वो इसी बारे में सोचता रहेगा। एंड फाइनली यहाँ पर खबर पहुंचने वाली है उनके पास भी कि गुनगुन का एक्सीडेंट हो गया है बहुत बड़ा। और ऐसे में डॉक्टर रिद्धेश खुद एक डॉक्टर हैं, तो यहाँ पर हॉस्पिटल में आपको गुनगुन और उसकी फैमिली देखने को मिल सकती है। पर दोस्तों यहाँ पर वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट साबित हो सकती है, तो वो कैसे? तो यहाँ पर डॉक्टर रिद्धेश अपनी बेटी का बहुत अच्छे से ख्याल रखने वाले हैं। यहाँ पर जो गरिमा है वो भी पहुंचने वाली है लोकेशन पर हॉस्पिटल में, और यहाँ पर डॉक्टर माया भी आपको यहाँ पर नजर आने वाली है। एंड यहाँ पर डॉक्टर माया के लिए सबसे ज़्यादा शॉकिंग ये मोमेंट होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर वो खुद अपने आप को इस बार जो है सबसे बड़ा गुनहगार मानने वाली है, क्योंकि हो ना हो उन्होंने जो टेलीविज़न स्क्रीन पर जो है अनुभव और आकृति की शादी का वीडियो दिखाया, उससे ही गुनगुन परेशान होकर जो कार लेकर गई थी वो उसी के कारण ही था। और ऐसे में यहाँ पर उसे रियलाइज़ होने वाला है कि यहाँ पर गुनगुन और उसकी गुनगुन को जो है अनुभव की फैमिली से दूर कर कर उन्होंने कितना बड़ा जो गलत काम है वो कर दिया है, क्योंकि गुनगुन उनसे काफ़ी ज़्यादा अटैच हो चुकी है एंड काफ़ी ज़्यादा उनको पसंद करती है। ऐसे में दोस्तों डॉक्टर माया का किरदार जो है यहाँ पर I think हमें बदलते हुए नजर आ जाए तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि अभी फिलहाल के टाइम पर सिर्फ एक ही शख्स वो ऐसी हैं जो कि अनुभव और आकृति की शादी को तोड़ सकती हैं, क्योंकि उन्हें ही अकेले को ही जो है आकृति की सच्चाई पता है। उसके अलावा फिलहाल सीरियल में कोई ऐसा शख्स मौजूद नहीं है जो अनुभव और आकृति की शादी को यहाँ पर तोड़ते हुए नजर आ सके। ऐसे में दोस्तों अनुभव भी और उसकी पूरी फैमिली भी हॉस्पिटल में पहुंचते हुए आपको नजर आएगी और गुनगुन की काफ़ी ज़्यादा चिंता फिक्र करते हुए वो लोग नजर आने वाले हैं। जहां पर एक तरफ तो गुनगुन से लेकर उनकी काफ़ी ज़्यादा नाराजगी है, तो दूसरी तरफ हॉस्पिटल में उसे देखने के बाद सभी लोग जो हैं वहां पर पहुंचने वाले हैं, सभी लोग जो है उसका काफ़ी ज़्यादा प्यार करने वाले हैं, उसकी काफ़ी सारी केयर भी करने वाले हैं यहाँ पर। एंड ऐसे में दोस्तों यहाँ पर जो शादी की रस्म है वो यहाँ पर कहीं ना कहीं ब्रेक होते हुए आपको नजर आने वाली है, क्योंकि यहाँ पर गुनगुन हॉस्पिटल में है और अगले ही दिन वो लोग हल्दी की रस्म पूरी कर ले, इसमें काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम्स उसे होने वाली है। यानी कि दोस्तों ऑल ओवर कहें तो इनडायरेक्टली यहाँ पर आकृति को और उसके जो टीम मेंबर्स है, हालांकि आकृति वन मैन आर्मी की तरफ फिलहाल काम कर रही है, तो उसे 440 वोल्ट का झटका यहाँ पर लगने वाला है कि गुनगुन ने कुछ किया नहीं, डॉक्टर रिद्धेश ने कुछ किया नहीं, फिर भी अनुभव की फैमिली सारे रस्म रिवाज और मुझे छोड़कर जो है गुनगुन के पास हॉस्पिटल में पहुंच गए हैं। यानी कि दोस्तों ऑल ओवर कहें तो यहाँ पर ये हॉस्पिटल का सीन हो या फिर डॉक्टर रिद्धेश का घर हो, जहाँ पर गुनगुन रहने वाली है, वहां पर सभी लोग पहुंचने वाले हैं गुनगुन के पास और यहाँ पर आकृति को जो है बहुत बड़ा झटका लगते हुए नजर आएगा। एंड ऐसे में दोस्तों यहीं से कहानी में टर्निंग पॉइंट ये आ सकता है कि डॉक्टर माया का जो किरदार है वो आकृति को लेकर पूरी तरीके से नेगेटिव हो जाए, क्योंकि उन्हें रियलाइज हो सकता है यहाँ पर कि सारा का सारा जो गलती है ये उन्हीं की है और उन्हीं के कारण गुनगुन को इतनी सारी चोट आई है और गुनगुन इतनी ज़्यादा टूट चुकी है अपने आप में ही। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर सीरियल बहुत बड़े टर्निंग पॉइंट्स एंड बहुत बड़े टर्न और ट्विस्ट लेने वाला है आने वाले एपिसोड में। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि यहाँ पर जो गुनगुन के लिए अनुभव को रियलाइज हुआ है कि वो भी उसकी बहुत ज़्यादा केयर करता है, ये केयर को बदलने में प्यार में कितना वक्त लगने वाला है अकॉर्डिंग टू you, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। एंड आप आने वाले एपिसोड को देखने के लिए कितने ज़्यादा एक्साइटेड एंड कौन सा बड़ा ट्विस्ट आप लोग देखना चाहते हैं कमेंट सेक्शन में बताइएगा जरूर। एंड कोई भी सवाल है तो मेरे साथ instagram पर आप लोग शेयर कर सकते हैं, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। इसी के साथ ही दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि यहाँ पर मैं आपके फेवरेट टीवी सीरियल से जुड़ी अपडेट आपको लगातार पहुंचाता रहता हूं। मैं अगले वीडियो के साथ फिर से लौटूंगा, जब तक के लिए thank you दोस्तों।